नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
लद्दाख में चीन के साथ बढ़ते तनाव को लेकर भारत सरकार सतर्क है। चीन को उसी की भाषा में जवाब देने के लिए भारत सरकार और सेना रणनीति बना रही है। इसी कड़ी में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, रक्षा प्रमुख जनरल बिपिन रावत और तीन सेवा प्रमुखों के साथ एक सुरक्षा समीक्षा बैठक की। इस बैठक में रक्षा मंत्री ने लद्दाख और अन्य क्षेत्रों में एलएसी पर स्थिति पर भी चर्चा की। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार राज्य भर में अगले चार दिनों तक लगातार बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि बंगाल की खाड़ी में बन रहा कम दबाव का क्षेत्र झारखंड के ऊपर बना है। इससे राज्य में तेज हवा के साथ बारिश हो रही है। राज्य में उमस भरी गर्मी से राहत मिल सकती है। प्लस टू स्कूल खोलने के लिए 24 अगस्त से शुरू होगा सर्वे। राज्य के हाई और प्लस टू स्कूल को खोलने के लिए 24 अगस्त से फिर से सर्वे शुरू होगा। इसके लिए सरकारी स्कूल के साथ साथ निजी विद्यालयों के अभिभावकों से भी राय ली जाएगी। बता दें कि यह सर्वे 31 अगस्त तक चलेगा। इसमें मुख्य रूप से अगले साल फरवरी मार्च में होने वाली मैट्रिक और इंटर की परीक्षा को फोकस करते हुए अभिभावकों से राय ली जाएगी। अभिभावकों से पूछा जाएगा कि अगर 15 सितंबर से स्कूल खोले जाते हैं तो क्या वह अपने बच्चे को स्कूल भेजेंगे। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा को देखते हुए वह क्या चाहते हैं, सरकार जो भी फैसला लेगी उसका पालन करेंगे या नहीं। झारखंड में आज आठ सौ बहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची से एक सौ अठासी, पूर्वी सिंहभूम 150, पश्चिमी सिंहभूम इक्यासी, बोकारो तिहत्तर, पलामू चौवन, रामगढ़ तैंतीस, सरायकेला बत्तीस, धनबाद तीस, जामताड़ा छब्बीस, लातेहार व हजारीबाग से तेईस तेईस, गढ़वा से बाईस, गिरिडीह इक्कीस, दुमका सत्रह, कोडरमा पंद्रह, देवघर बारह, गोड्डा, गुमला, सिमडेगा व खूंटी से ग्यारह ग्यारह, पाकुड़ से दस, लोहरदगा आठ, साहेबगंज से पाँच व चतरा से पाँच पॉजिटिव मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या उनतीस हज़ार एक सौ तीन है, जबकि उन्नीस हज़ार एक सौ छियासी लोग स्वस्थ हुए और तीन सौ दस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या तीस लाख तैंतालीस हज़ार चार सौ छत्तीस है, जबकि बाईस लाख उनासी हज़ार नौ सौ लोग स्वस्थ हुए और छप्पन हज़ार आठ सौ छियालीस की मृत्यु हुई है। झारखंड में शनिवार को तेरह लोगों की मौत हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से सात, हजारीबाग से दो, रांची से दो, कोडरमा से एक और बोकारो से एक मरीज की मौत हुई। शनिवार को आठ सौ चौदह संक्रमित स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: पूर्वी सिंहभूम तेईस सौ छियासठ, रांची तेईस सौ तेईस, धनबाद सात सौ उनासी, पलामू तीन सौ अंठानवे, रामगढ़ तीन सौ तैंतीस, सरायकेला तीन सौ तीस, बोकारो तीन सौ पच्चीस, लातेहार दो सौ उनासी, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ तिरसठ, हजारीबाग दो सौ साठ, कोडरमा दो सौ उनचालीस, साहिबगंज दो सौ आठ, खूंटी एक सौ नब्बे, गुमला एक सौ सत्तर, सिमडेगा एक सौ अंठावन, गिरिडीह एक सौ तैंतीस, दुमका एक सौ छब्बीस, चतरा एक सौ तेईस, गढ़वा एक सौ पंद्रह, देवघर एक सौ बारह, लोहरदगा एक सौ पाँच, पाकुड़ एक सौ पाँच, जामताड़ा इक्यानवे, गोड्डा छिहत्तर है।
मुख्यमंत्री Hemant Soren का 24 अगस्त को होगा टेस्ट, पाँच पुलिस कर्मियों ने दान किया प्लाज्मा। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren का 24 अगस्त को फिर से कोरोना टेस्ट होगा। यह तीसरा मौका होगा जब मुख्यमंत्री का कोरोना टेस्ट किया जाएगा। बता दें कि शिबू सोरेन और उनकी पत्नी के कोरोना से संक्रमित होने की वजह से इस बार Hemant Soren का टेस्ट होगा। उधर पाँच पुलिसकर्मियों ने शुक्रवार को प्लाज्मा दान किया है। बिजली बिल बढ़ाना अभी उचित नहीं, उपभोक्ता। झारखंड के बिजली उपभोक्ताओं ने कोरोना काल में दर बढ़ोतरी नहीं करने का आग्रह किया है। उपभोक्ताओं ने झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड के ऑडिट अकाउंट पर भी सवाल खड़ा किया है। बिजली उपभोक्ताओं ने कहा है कि जेबीवीएनएल द्वारा प्रस्तावित दर बढ़ोतरी दर में कई खामियाँ हैं। इनमें छोटे उपभोक्ताओं का ध्यान नहीं रखा गया है। कोरोना संक्रमण काल में किसी भी श्रेणी में बिजली दर बढ़ाना उचित नहीं होगा। लॉकडाउन उल्लंघन करने वाले प्रवासी मजदूरों पर दर्ज प्राथमिकी वापस लेगी सरकार। कोरोना महामारी के दौरान लॉकडाउन का उल्लंघन करने वाले प्रवासी मजदूरों के विरुद्ध दर्ज प्राथमिकी झारखंड सरकार वापस लेगी। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने इससे संबंधित प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। सुप्रीम कोर्ट द्वारा इस संबंध में पारित आदेश के आलोक में प्रवासी मजदूरों के विरुद्ध लॉकडाउन का उल्लंघन करने को लेकर दर्ज प्राथमिकी अभियोजन को वापस लेने की प्रक्रिया शुरू की गई है। तीरंदाजी कोच धर्मेंद्र तिवारी को 29 अगस्त को मिलेगा Dronacharya award. Tata steel archery academy के तीरंदाजी कोच धर्मेंद्र तिवारी को भारत का सबसे प्रतिष्ठित गुरु सम्मान द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। पिछले 26 वर्षों से तीरंदाजी कोच के क्षेत्र में अपना महत्वपूर्ण योगदान देने वाले धर्मेंद्र तिवारी अभी तक 250 से अधिक तीरंदाजों को ट्रेनिंग दे चुके हैं। बता दें कि भारत सरकार द्वारा यह पुरस्कार 29 अगस्त को खेल दिवस पर दिया जाएगा। तेल के टैंक में भरे मवेशियों की तस्करी को पलामू पुलिस ने किया जब्त। झारखंड के पलामू जिला स्थित छतरपुर प्रखंड के पुलिस ने पशु तस्करों के चंगुल से 25 दुधारू गाय और तीन बैल बरामद किए हैं। इन मवेशियों को एक टैंकर में छिपाकर ले जाया जा रहा था। टैंकर के नंबर प्लेट पर फर्जी नंबर लगाया गया था। पुलिस ने पशु क्रूरता अधिनियम के तहत केस दर्ज कर लिया है। Unlock3.0 में सामानों और लोगों के आवागमन में छूट। केंद्र ने सभी राज्यों से यह सुनिश्चित करने को कहा है कि लॉकडाउन में ढील की मौजूदा प्रक्रिया के दौरान किसी राज्य के भीतर तथा एक राज्य से दूसरे राज्य में व्यक्तियों और सामानों के आवागमन पर कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के मुख्य सचिवों को भेजे गए पत्र में केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने कहा है कि ऐसी खबर मिली है कि विभिन्न जिलों और राज्यों द्वारा स्थानीय स्तर पर आवाजाही पर पाबंदी लगाई जा रही है।
डिजिटल एजुकेशन का बनेगा रोड मैप, दो कमेटी गठित। झारखंड के सरकारी स्कूलों में डीजी साथ कार्यक्रम के तहत चल रहे डिजिटल एजुकेशन का फिर से रोड मैप तैयार किया जाएगा। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के सचिव ने दो कमेटी गठित कर दी है। प्राथमिक और माध्यमिक व प्लस टू उच्च स्तर पर एक एक कमेटी का गठन किया गया है। बता दें कि प्राथमिक स्तर की डिजिटल शिक्षा के लिए गठित कमेटी की अध्यक्षता प्राथमिक शिक्षा निदेशक उमेश प्रताप सिंह करेंगे। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने श्री गणेश चतुर्थी की बधाई एवं शुभकामनाएँ दी। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू और मुख्यमंत्री Hemant Soren ने समस्त राज्यवासियों को गणेश चतुर्थी की शुभकामनाएँ देते हुए कहा कि भारतीय स्वाधीनता संग्राम में गणेश उत्सव का अहम योगदान रहा है। उन्होंने कहा कि वे भगवान श्री गणेश से प्रार्थना करते हैं कि शीघ्र ही हम सभी को वर्तमान वैश्विक महामारी कोरोना वायरस से निजात दिलाए और सभी को स्वस्थ एवं सुखी रखे। झारखंड के तीन शिक्षकों को मिलेगा राष्ट्रीय पुरस्कार। झारखंड के तीन शिक्षकों को इस साल राष्ट्रीय पुरस्कार मिलेगा, जिसमें बोकारो के चास स्थित Ram Rudra plus two high school की शिक्षिका निरुपमा कुमारी, सिमडेगा के बानो स्थित सरकारी मिडिल स्कूल के प्रभारी समित कुमार सोनी और जमशेदपुर के तारापुर स्कूल की वाइस प्रिंसिपल इशिता डे को राष्ट्रपति पुरस्कार मिलेगा। मॉल नहीं खुला तो टैक्स नहीं देंगे। झारखंड में पिछले पाँच माह से मॉल बंद है। सरकार से राहत की गुहार लगाते हुए राज्य के मॉल संचालक एक मंच पर आ गए हैं। उनका कहना है कि लाखों रुपए सरकार को राजस्व देने वाले मॉल पर रोक अब तक समय से परे है। हर महीने करोड़ों का नुकसान हो रहा है। चैम्बर भवन में आयोजित पत्रकार वार्ता के दौरान मॉल संचालकों ने अपनी पीड़ा खुलकर रखी, जिसमें राजधानी रांची, जमशेदपुर, बोकारो, धनबाद सहित अन्य जिलों के शॉपिंग मॉल के संचालक उपस्थित रहे। हाथी भगाओ दल पर हाथियों ने किया हमला। रामगढ़ जिला के गोला प्रखंड में हाथियों के आतंक से ग्रामीण दहशत में हैं। हाथियों को भगाने के लिए वन विभाग के अधिकारियों ने ग्रामीणों की एक टीम बनाई थी। उस टीम पर ही जंगली हाथियों के झुंड ने हमला कर दिया है। बता दें कि शनिवार को डीएफओ डॉक्टर विजय शंकर दुबे ने बताया कि हाथियों के हमले से बचाव दल के एक सदस्य गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। 23 अगस्त को अभिभावकों के साथ virtual meeting. Private school and children's welfare association के प्रदेश अध्यक्ष आलोक कुमार दुबे ने वैश्विक महामारी संक्रमण काल में तमाम एहतियात और सुरक्षा के बीच स्कूलों को खोलने के मुद्दे पर 23 अगस्त रविवार को वर्चुअल मीटिंग के माध्यम से अभिभावकों के साथ चर्चा होगी। उल्लेखनीय है कि झारखंड सरकार के शिक्षा मंत्री ने स्कूल खोलने को लेकर अभिभावकों से राय मांगी है।
होम क्वारंटाइन का उल्लंघन करने वाले सात पर एफआईआर। दूसरे राज्यों से रांची शहर में प्रवेश करने वाले व्यक्तियों द्वारा चौदह दिनों तक होम क्वारंटाइन का अनुपालन करना आवश्यक है। दिशा निर्देश का उल्लंघन करने वाले लोगों के खिलाफ जिला प्रशासन की सख्ती जारी है। रांची जिला प्रशासन द्वारा लगातार ऐसे लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। इसी कड़ी में नामकुम थाना क्षेत्र के सात लोगों के खिलाफ होम क्वारंटाइन उल्लंघन का शनिवार को कार्रवाई की गई है। सीआरएस पोर्टल के जरिए जन्म एवं मृत्यु का निबंधन करे धनबाद डीसी। धनबाद डीसी जिला रजिस्ट्रार उमाशंकर सिंह ने अपने आवासीय कार्यालय में जन्म मृत्यु पंजीकरण की समीक्षा की। समीक्षा के दौरान उपायुक्त ने जन्म एवं मृत्यु निबंधन को भारत के महारजिस्ट्रार नई दिल्ली द्वारा विकसित यूनिफॉर्म सिविल रजिस्ट्रेशन सिस्टम पर करने का निर्देश दिया है। उन्होंने जनवरी से जुलाई 2020 तक जन्म रजिस्ट्रेशन में इक्यावन पॉइंट नौ सात प्रतिशत लक्ष्य हासिल करने पर नाराजगी व्यक्त की तथा सभी निबंधन पदाधिकारियों को शत प्रतिशत लक्ष्य को प्राप्त करने का निर्देश दिया है। सारंडा के दुर्गम क्षेत्रों में सभी सरकारी सुविधाएँ उपलब्ध कराए Hemant Soren. मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सारंडा स्थित नैयागढ़ गाँव की गर्भवती महिलाओं द्वारा नमक भात का सेवन कर जीवन यापन करने के मामले को गंभीरता से लिया है। मुख्यमंत्री ने शनिवार को उपायुक्त चाईबासा से कहा है कि यह स्थिति बर्दाश्त योग्य नहीं है। मामले में अविलंब संज्ञान लेते हुए सारंडा के इन दुर्गम क्षेत्रों में खाद्यान्न समेत सभी सरकारी सुविधाएँ उपलब्ध कराते हुए सुनिश्चित करें। मयूराक्षी नदी पर बन रहे चेक डैम का विरोध तेज। दुमका सदर प्रखंड के बांदो और हरिपुर के नदी तट के सीमाओं को मिलाने वाली मयूराक्षी नदी में बनने वाला चेक डैम का विरोध अब बाबूपुर और बांदो गाँव के अलावा जामा प्रखंड के सरसाबाद के ग्रामीणों भी करने लगे हैं, जो सरसाबाद पंचायत के अंतर्गत पड़ता है। शनिवार को ग्रामीणों ने बैठक कर इसका पुरजोर विरोध किया। हुनर योजना के तहत 15 लाख को रोजगार से जोड़ेगी सरकार। झारखंड के 15 लाख ग्रामीणों को रोजगार और स्वरोजगार देने के लिए 1200 करोड़ की आजीविका संवर्धन हुनर अभियान योजना मंजूर हो गई है। ग्रामीण विकास विभाग ने संक्रमण महामारी के दौरान राज्य में वापस लौटे करीब पाँच लाख प्रवासी को स्थानीय स्तर पर रोजगार एवं स्वरोजगार के साधनों से जोड़कर उनकी आजीविका को सशक्त करना इस अभियान का लक्ष्य रखा है। झारखंड के 16 जिलों में जाँच के लिए विशेष अभियान शुरू। झारखंड के 16 जिलों में संक्रमित मरीजों की त्वरित पहचान एवं उपचार को लेकर शनिवार से राज्य के 16 जिलों में विशेष अभियान की शुरुआत की गई है। इस दफा यह अभियान उन जिलों में शुरू किए गए हैं जहां मरीजों की संख्या के साथ साथ जाँच की संख्या भी कम है। इन जिलों में यह अभियान 22 अगस्त से 5 सितंबर तक चलाया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर निधि मदन कुलकर्णी ने अभियान के लिए सभी जिला को जाँच का लक्ष्य निर्धारित करते हुए दिशा निर्देश दिए हैं। बता दें कि इस अभियान के तहत 16 जिलों में 14,124 लोगों की जाँच का लक्ष्य निर्धारित किया गया है।
सीबीएसई ऑनलाइन करेगा स्कूलों का निरीक्षण। ऑनलाइन क्लास और प्रशिक्षण के बाद अब केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड स्कूलों के अपग्रेडेशन के लिए निरीक्षण भी ऑनलाइन करेगा। बोर्ड ने इसके लिए वर्चुअल इंस्पेक्शन करने का निर्णय लिया है। सीबीएसई की ओर से इस संबंध में सभी स्कूलों को एक नोटिस जारी किया गया है। हालाँकि बोर्ड की ओर से यह स्पष्ट नहीं किया गया है कि इसकी क्या प्रक्रिया होगी। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं।